आईए, साथ मिलकर योग की एक वैज्ञानिक खोज का प्रारम करें, जहां आप वैज्ञानिक हैं, और प्रयोक्षाला है आपका हृदै, और आप ही हैं परिणाम. नमशकार, दाजी के साथ ध्यानकारिक्रम में आपका स्वागत है. आशा है कि आप इस श्रिंकला का लाब उठा रहे होंगे, जिसमें दाजी हमें हाटफूलनिस के अनेक पहलों से वाकिफ करवाते हैं, और दाजी अपने जीवन से भी जो उने सीख मिली है, वो हमारे साथ ब लिखी थी, जिसका शीर्शक था विज्डम ब्रिज. इस किताब में दाजी ने आधुनेक परिवार के लिए कुछ सोजाव लिखे हैं. दो विज्डम ब्रिज पर अधारित लोगों ने कुछ सवाल भी दाजी से किये हैं, और इस सत्र में दाजी उन सवालों का जवाब देंगे. दाजी, आपके खुद के दो बच्चे हैं, जो विदेश में हैं, तो क्या वो भी आपकी विचारधारा से सेहमत हैं और वो हाटफुलनेस दिहान करते हैं? मेरे दो लड़के हैं, पहले लड़का जो 1984 में जनमा, उसका नाम हमने जो सहज मार्ग की पद्दती है, पहला सब जो सहज है, वो नाम दे दिया, और जब दूसरा आने वाला का कुछ प्लान नहीं था दूसरे बेटे के बारे में, लेकिन हमारे गुरु ने बताया कि आपक का होएगा, और उनको नाम दे देना मार्ग, तो यह दो बच्चे है, और जैसे कि उनके संस्कार अच्छे बने, हम तो नियोर्क में रहते थे, तो उन्होंने बताया थोड़ा, उनको अपने पैरेंट्स के पास बेज दो, क्योंकि आपके पैरेंट्स यहां ठीक से नहीं ज इस दो, तो मैंने उनके बात सुनके दोनों जब 6-6 साल के हो गए है, तब ही इंडिया बेज़ती है, तो यही मैं बात कहता हूँ, यह बुक्स में भी, कि ग्रांड पैरेंट्स हैं, तो अच्छा, अच्छी तरह से उनको संस्कार अच्छे देते हैं, उसका चरित्र, उसका परसनालिटी, उनकि उन्होंने अपन को बनाया है, तो हमसे अच्छा उनके ग्रांड चिल्रन के बनाएंगे हुए, क्योंकि उनको अनुबव हो गया है, और साथ साथ में मेरे भाई भी थे, बहन भी थे, सब लोग उनको पुरा परिवार साथ में रहता है, तो एक तरह का म इंडिया में डॉक्टर बन के युएस चला गया, वो अभी मेरा बिजनेस संभलता है, अपना ही बिजनेस, हम कुछ छोड़ते नहीं है, जो जिम्मेदारी है, वो करनी ही है, निभानी है, भाग नहीं जाना है, एक्स्ट्रा होई, सर्विस में रख दो, बड़ा लड़का ह वो मेरे साथ अभी रहता है, लेकिन वो यहां से, वहां का दंदा मैनेज कर लेता है, उनकी वाइफ है, उनकी एक लाड़का है, तुस्री लड़के के दो बीटिया है, तो इस घर में रहके ही, अपनी, क्या कहे है, पूजा कहो या सजदा कहो, तुनों को दिपाना है, अप अपनी दुनियवी जिम्मेदारी निवाते निवाते, अधियत्मिक जिम्मेदारी भी निवानी है, दाजी, आप इस संस्था के चौथे गुरु हैं, आप बविश्य के बारे में क्या सोचते हैं, कि आगे ये संस्था क्या करेगी? ये ही सिल्सिला चलता रहेगा, जैसे बोलते हैं कि अंत तक means until the end of the universe, ये सिल्सिला चलता रहेगा, क्योंकि अधियत्मिक तामें तरक्की करनी है, प्रगती करनी है, तो लिविंग गुरु की बहुत जरूरत है, यदि इस सिस्टम को एस्टाबलिस करके पहला गुरु के उनके बाद कुछ नहीं होता, तो ये अधियत्मिक ताक की नॉलेज उनके साथ चली जाती, जो फैलाव होना है, वो बंद हो जाता, लोगों कौन सिखाएगा, किताबे हैं, लेकिन वो मुर्दा है, जिन्दा नहीं है, वो उस टाइम की नॉलेज में फॉस हो जाता है, जैसे जैसे टाइम आता है, वैसे वैसे नॉलेज या अप्लिकेशन अफ नॉलेज वो बदलता जाता है, तो समय की जरूरत की बाद, एकोर्डिंग टू दाट, सब कुछ नॉलेज फ्रैक्टिस बदलता रहना चाहिए, जो फैक्ट से तूथ है, वो तो रहेग लेकिन जो सिलसला है, कैसे करना है, वो बदलेगा, ऐसे एक जमाना था, जब लोग बोलते हैं, डेजर्ट में चले जाओ, या बन में चले जाओ, जंगल में चले जाओ, वहाँ, आप जंगल में कहां मिलेगा आपको जंगल, और खाना पीने का था भी खुल्चर होना है, अब कौन देगा आपको, खुद बेगर बन जाओगे, जब बेगर बन जाओगे, खाने पिने के लिए, तो इश्वर की प्रात्ना कर, क्या होगा, कर नहीं पाओगे आप, एक गर से दूसरे गर भागते रहोगे, ये शिखाई के लिए, करंट रहने के लिए, आज के समय के साथ, लिविंग मास्टर, लिविंग गाइड, इस तो मुस्ट एसेंशल, सभी धरम की जब बात करते हैं, जब जैनिजम की बात करते हैं, वो बोलते हैं, तेईश या चौविश गुरू के बाद ये, कोई आएगा नहीं, और क्रिश्चानिटी में कहते हैं, जीस आ गए है उनके बाद भविशे में आएगा, और लोग उसकी इंतजार में ही है, कब आएगा फिर से जीसेस, सिमिलरली प्राफेट साहब, एक बार आ गए है, लेकिन अभी जो दुनिया चल दे, उनको फिर से सिकाने के लिए कैसे आएगे और पहचानूगे कैसे, तो ये लिविंग हमारे बाद भी कोई नो कोई आएगा ही है, हमारे बाद जो भी हुआ है अभी तक पहले, उसको बुल जाओ, परस्नालिटी वाइस, जो नया गुरु आएगा, वो जो सिखाएगा, वो सिखो, बस समय के साथ की बात करेंगे दाजी, बहुत से लोग धन देते हैं अलग अलग जगे पे, जहां भी उनकी आस्ता होती है, तो इसमें कोई खराबी है क्या? आप क्या बताना चाहेंगे लोगों को? एक तो नहीं हो सकेंगे, कभी भी नहीं हो सकेंगे, राम के समय में भी सब लोग एक नहीं थे, कभी भी नहीं हो पाए गए, यह ड्रीम है, यह सपना है, लेकिन एक दुसरे के साथ का जो सदभावना है, एक दुसरे के साथ की जो मन की एक जात की नेह भाव जो होना वो बढ़ाना है हम ऐसा जीवन नहीं जीए की लोगों को लगे कि एक गमंट से जी रहा है आपकी आबरूर क्या होगी आपके पास पैसा है इसक्रिव लोग जुग जाते हैं फ्रेम से नहीं मजबूरी से आपको सेलि करते हैं लोग फ्रेम से नहीं मजबूरी से आपकी जो position है और लोग confusion में बड़ा confusion में है हमारी sanskriti ये है हमारी sanskriti वो है और sanskriti का एक भी चीज फॉलो नहीं करते हैं एक भी चीज नहीं लोग गीता पढ़ते हैं लेकिन गीता में जो लिखा है वो करना कोई नहीं चाहता है सभी धर्म की यही बात है आप कुरान पढ़ो क्या लिखा है और लोग क्या करते हैं बुद्धिजम में देखो बुद कहते थे बगवान जैसी कुछ चीज नहीं आत्मा नहीं है लेकिन खुद लोगों ने उनको बद्ध बगवान बना दिया उसकी पुजा करने लगे तो सभी धर्म के लोग अलग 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 गलत दिशा में जा रहे हैं और जब गलत दिशा में जाते हैं और बोलते हैं कि हम सबसे अच्छे हैं मुस्मान बोलेगा हम सबसे अच्छे हैं हिंदु बोलेगा मैं सबसे अच्छा हूं यह चलता रहता है इसलिए समगाज में कभी भी शांती नहीं रहती है क्योंकि सब मानते मैं उनसे अच्छा हूं यह दर्म-धर्म की बात हो गई हिंदु धर्म में भी लोग शीव बक्त कृष्ण बक्त दुरगा वक्त सब एक दूसरे से बड़े मानते हैं और कि जो पॉलिटिकल अब बक्त है वो सब को मानते हैं किसी का दिल नाराज नहों बगवन का दिल या मां का दिल नाराज होता है लेकिन नहीं खूश रखना है बगवान को पांच रुपिया दिया या पांच लाख रुपिया दिया आसा रखते हैं पांचो क्रोड की लोग इदर उदर ये हिल्स आएंगे वो हिल्स आएंगे ये मंदर जाएंगे वो मंदर जाएंगे बगवान की तो मूर्ति है ठीक है वो भी एक तरह की मानिता है लेकिन आप वहां पांच लाख देते हो वो मूर्ती क्या करेगी वहां लोग कड़ियार फैक देते हैं वहां सोना फैक देते हैं हार निकाल के फैक देते हैं मंगल सुत्र फैकते हैं बगवन को क्या जरूरत है लेकिन ऐसा मानने लगें लोग कि ऐ कुछ और अच्छा मिलेगा यहां नहीं तो साइद वहां मिल जाए स्वर्ग में और यह सा सब मैं नहीं कुरूंगों साइद तो मुझे दोजक या हैल या नरक में पेज़ देवे तो एक सभी धर्म ये दो चीज पर आगे बढ़ते हैं एक है कि टेम्टेशन लोब यह करूंगा तो वहां जाओंगा और डर लगता है कि यह नहीं करूंगा तो बरबादी हो जाएगी यही सही धंग से कौन करता है दाजी आज हमारे देश में लोग धर्म के नाम पे बट रहे हैं आपका समाज के लिए क्या संदेश है राम को हो रहीम को हो इश्वर को हो अल्ला को हो सब अपने अंदर है उनको अंदर ढूंदो हम सब एक है यह यूनिटी पुरी दुन्या में लानी है सिर्फ हैदराबाद में नहीं या अपने देश में नहीं लेकिन यह यूनिटी तब ही आएगी जब अंदर जो बेस्ता है राम रहीम को अल्ला को हो वो अंदर है वो जब तक अपन को बाहन नहीं पड़ेगा तब तक हम लड़ते ही रहेंगे तो इनिटी के लिए सांती के लिए आँग बंद करके जुका के देखा करो वो आपको अनुन पुदी कराते हैं या नहीं वहां से सुरू करो आएए अब हम सब हर हफते की तरे दाजी के साथ ध्यान करते हैं जो लोग आज पहली बार ध्यान कर दें हमारे साथ उनको ऐसा हम बताएंगे कि ऐसे ध्यान करना है आपके पास से सभी बठकाने वाले सादनों को जैसे फोन आजी को हटा दे और रिदे में इस शरी प्रकास की उपस्तिती है उस पर ध्यान करें सोचिए कि यह दिव्य प्रकाश जो मेरे रिदे में मौजुद है वो मुझे उनकी और खीच रहा है और मैं यहान से आपको प्राणावती बेशता रहूंगा जिसका आप खुद अनुबव कर सकते हैं इस विचार को जितना संभव हो उतन देर तक पनाए रखे अगर आपका ध्यान इस पवित्र विचार से बटक जाए और आपको बहुत से विचार आने लगे तो अपने आपको बस यही याद दिलाएं कि आप दर यह प्रकास की उपस्तिती पर दियान कर रहे हैं So let's, हम सब साथ में दियान करें Please start meditation So let's, हम सब साथ में करें So let's, हम सब साथ में करें झाल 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 झाल